अगर न्यू गाड़ी परचेज करने जा रहे हैं तो बस कुछ दिनों का वेट कीजिए, क्योंकि अगले कुछ दिनों के अंदर लॉन्च होने वाली हैं चार नई शानदार एसयूवी, एमपीवी और हैचबैक सेगमेंट की गाड़ियाँ। और ये लॉन्च होंगी आपकी फरवरी मार्च के अंदर, जिसमें आपकी एमपीवी सेगमेंट यानी कि सेवन सीटर में शामिल हैं। इसके अलावा कुछ इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ हैं और कुछ एसयूवी गाड़ियों के साथ में कुछ मिड रेंज की हैचबैक गाड़ियाँ भी शामिल हैं। तो दोस्तों बात करें अगर इन गाड़ियों के बारे में तो साल 2022 का आप जानते हैं काफ़ी शानदार आगाज़ रहा है और कार लवर्स के लिए जनवरी बेहतरीन सीएनजी कारों की लॉन्चिंग लेकर आई, जिसमें टाटा मोटर्स ने फर्स्ट टाइम सीएनजी सेगमेंट में एंट्री की। और इसके बाद में अब फरवरी मार्च की बात करें तो इसमें कुछ ऐसी गाड़ियाँ हैं जो 2022 की मोस्ट कंफर्टेबल, मोस्ट फीचर से फुल गाड़ियाँ होने वाली हैं और जिसमें सबसे ज़्यादा इंतज़ार है आपकी कैरेंस और इसके अलावा मारुति सुजुकी अर्टिगा फेसलिफ्ट और बलेनो का फेसलिफ्ट आने वाला है। इसी के साथ टाटा मोटर्स की भी कुछ गाड़ियां हैं जिनका काफ़ी इंतज़ार चल रहा है। और इनके अलावा एमजी मोटर इंडिया भी अपनी धांसू इलेक्ट्रिक एसयूवी 2022 MG ZS का ईवी फेसलिफ्ट जा रही है। और इन सब के साथ ही जीप कंपास का एक खास variant Jeep Compass Trailhawk भी लॉन्च करने वाली है। और अगर आप एमपीवी की तलाश में हैं बिल्कुल मिड बजट के अंदर, तो मारुति अपनी बेस्ट सेलिंग एमपीवी अर्टिगा के अपडेटेड मॉडल को भारत में लॉन्च करने वाली है। और 2022 मारुति अर्टिगा फेसलिफ्ट का लॉन्च का लोगों को काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार भी है और माना जा रहा है कि अपडेटेड अर्टिगा के लुक और फीचर्स में काफ़ी अच्छे बदलाव होने वाले हैं। और ये अपडेटेड मारुति सुजुकी अर्टिगा यानी 2022 अर्टिगा फेसलिफ्ट में नए डिज़ाइन की ग्रिल आपको देखने को मिलने वाली है, यानी ओवरऑल इसका लुक भी काफ़ी शानदार होगा। बाकी एक्सटीरियर में फ्रंट और रियर लुक में भी बदलाव होगा। इंटीरियर की बात करें तो अर्टिगा फेसलिफ्ट में न्यू डैशबोर्ड के साथ updated touch screen infotainment system होगा, upholstery, leather wrapped steering wheel, 12 volt के charging port, rear parking camera, automatic climate control, push start stop button, height adjustable driver seat और ISO fix child seat mounts और rear parking camera, dual airbag, electronic stability program, hill hold function, ABS, EBD और सेंट्रल लॉकिंग जैसे स्टैंडर्ड और सेफ्टी फीचर्स मिलने वाले हैं। और अपकमिंग मारुति अर्टिगा फेसलिफ्ट में कॉस्मेटिक बदलाव भी देखने को मिलने वाले हैं और इसे मौजूदा इंजन और पावर के साथ ही पेश किया जाएगा, यानी 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन, 105 bhp की पावर, 138 Nm टॉर्क के साथ में। और इस एमपीवी में माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी से लैस होने वाली है। फाइव स्पीड के मैनुअल और सिक्स स्पीड के ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ पेश किया जा सकता है। और जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं कि ये गाड़ी भी जल्द ही लॉन्च होने वाली है। इसकी शुरुआती कीमत एट लाख के आसपास होने वाली है। इसके बाद जो गाड़ी मार्केट में लॉन्च होने वाली है ये है एस्कोडा की इनोएक, जो कि अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा माइलेज के साथ आएगी, यानी इसका माइलेज होने वाला है 545 किलोमीटर, 545 किलोमीटर, जो मौजूदा समय में कई इलेक्ट्रिक गाड़ियों से ज़्यादा है। यानी सिंगल चार्ज में ये गाड़ी 545 किलोमीटर की दूरी तय करेगी।
यानी आप इसे एक बार अगर 100 परसेंट चार्ज कर लेते हैं तो आप दिल्ली से लखनऊ या लखनऊ से दिल्ली जा सकते हैं। और मार्केट में लोगों को एस्कोडा की इस कार से बहुत उम्मीदें हैं, क्योंकि मार्केट में इसका कंपटीशन अगर किसी से होगा तो टाटा नेक्सॉन जैसी शानदार गाड़ियों से होने वाला है। और इस गाड़ी के अंदर कई खूबियाँ मौजूद मिलने वाली हैं। इसमें क्रिस्टल फ्रेश ग्रिल होगा, अलावा कार में wild air dam, sleek matrix LED, car में इसके अलावा B pillars indicated mounted ORVMs और 18 इंच के व्हील्स मिलने वाले हैं। इलेक्ट्रिक मोटर हैं जो 82 किलोवाट बैटरी पैक से लिंक है और ये car all wheel drive system के साथ है, यानी काफ़ी ज़बरदस्त ऑप्शन फर्स्ट टाइम आपको मिलने वाला है इलेक्ट्रिक सेगमेंट के अंदर। और ये 295 bhp की पावर और 480 एनएम का टॉर्क जनरेट करेगी, तो काफ़ी शानदार ये गाड़ी भी होने वाली है। आप चाहें तो इसका वेट भी कर सकते हैं। और इसके बाद जो गाड़ी लॉन्च होने वाली है बिल्कुल लो बजट सेगमेंट के अंदर, ये है 2022 ऑल्टो, जो सस्ती होने के साथ साथ धांसू फीचर्स के साथ लॉन्च होने वाली है। और मारुति सुजुकी ऑल्टो जो कि देश में अब तक की सबसे ज़्यादा बिकने वाली छोटी कारों में से एक है और कंपनी भारतीय कस्टमर्स के लिए इसका नया जनरेशन मॉडल लाने वाली है और ये मॉडल होगा आपका ऑल्टो का नौवीं जनरेशन का। और कंपनी नई ऑल्टो के लुक में बहुत सारे बदलाव करने वाली है। इसके इंटीरियर को ज़्यादा प्रीमियर बनाया जा रहा है। इंजन में हालाँकि कोई बदलाव नहीं होगा, जो इसके बारे में रिपोर्ट्स आई हैं उसके अनुसार हैचबैक का बॉक्सी स्टांस बरकरार रखा जाएगा और कार की ओवरऑल लंबाई चौड़ाई में भी खास बदलाव नहीं है। इसके अलावा कार में नया ग्रिल, हेडलैम्प और बम्पर दिए जा सकते हैं। फीचर्स कैसे होंगे तो दोस्तों फीचर्स के बारे में बताया जा रहा है कि इसके अंदर सेवन इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया जाएगा जो Apple CarPlay Android Auto support करेगा। इसमें नया इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होगा, चारों पावर विंडो होंगी और कीलेस एंट्री जैसे फीचर इसके अंदर इंक्लूड किए जा रहे हैं। और सेफ्टी फीचर्स के रूप में dual airbag, speed alert system, reverse parking sensor, ABS के साथ ईबीडी और ड्राइवर और को ड्राइवर को सीट बेल्ट रिमाइंडर और कार में पहले वाला ही सात सौ निन्यानवे सीसी वाला थ्री सिलेंडर का नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन मिलेगा। और दोस्तों इसके बारे में यह भी इन्फॉर्मेशन है कि सीएनजी किट के अलावा कार में स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी भी मिल सकती है। तो नेक्स्ट जैसे ही ये लॉन्च होती है इसकी डिटेल्स वीडियो भी आपके साथ लाइव रिव्यू में शेयर की जाएगी। इसके अलावा मारुति की एक वैगनर टाइप की गाड़ी और लॉन्च होने वाली है, जिसके बारे में इन्फॉर्मेशन है कि ये होगी मारुति सुजुकी सोलियो, जिस कार का डिज़ाइन आपको बिल्कुल एमपीवी टाइप का दिखने वाला है। और जहाँ तक बात है इसके फीचर्स के बारे में, इसमें मोटे क्रोम बॉर्डर के साथ front grille, sleek LED headlamp और डीआरएल काफ़ी आकर्षक लगने वाले हैं। इसके साथ ही round fog lamp, trendy alloy wheels भी इस गाड़ी को काफ़ी शानदार बनाएंगे। ड्यूल टोन कलर ऑप्शंस के साथ अवेलेबल होगी। और कंपनी ने इस कार के फ्रंट पैसेंजर सीट और रियर पैसेंजर सीट में कंफर्ट का विशेष ध्यान रखा है। और फीचर्स की बात करें तो ये कार पूरी तरह ऑटोमेटिक एसी से लेस मिलने वाली है और नाइन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम है। और सोलियो के अंदर keyless entry, power steering, sliding door, driver passenger seat के साथ हीटर के साथ सिक्स स्पीकर भी मिलने वाले हैं। इसकी आगे की साइड के दोनों सीटें एडजस्टेबल हैं।
और इंजन कैपेसिटी की बात करें, इसमें 1.2 लीटर का गैसोलीन इंजन मिलने वाला है, तो काफ़ी शानदार ये गाड़ी होने वाली है। नेक्स्ट इसके बाद में जो लॉन्च होने जा रही है नेक्स्ट कुछ ही दिनों में, टाटा मोटर्स की एंट्री लेवल हैचबैक टियागो का इलेक्ट्रिक वेरिएंट लॉन्च होने वाला है। और दोस्तों इस स्मॉल कार का जो लेटेस्ट इलेक्ट्रिक वेरिएंट होने वाला है काफ़ी शानदार होगा। 85 किलोवाट का मोटर होगा जो 200 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करेगा। और इस इलेक्ट्रिक व्हीकल में फ्रंट व्हील ड्राइव सिस्टम मिलने वाला है। और जैसा कि आप जानते ही हैं, इलेक्ट्रिक वाहनों में सिंगल स्पीड गियर बॉक्स होता है। और जहाँ तक बात है पेट्रोल वेरिएंट के मुकाबले कार 20 किलोग्राम का डिफरेंस होने वाला है। और टाटा ने इस गाड़ी को इलेक्ट्रिक वेरिएंट को ब्रिटेन में भी अनवील कर दिया है। और टियागो कम कीमत वाले प्लेटफार्म पर ही डेवलप की जा रही है, इसका प्राइस भी ज़्यादा नहीं होने वाला है। बिल्कुल एंट्री लेवल की इलेक्ट्रिक कार होने वाली है टाटा की इलेक्ट्रिक गाड़ियों के सेगमेंट के अंदर। और इसके बारे में टाटा मोटर्स का दावा है कि Tiago EV car sports mode में 11 सेकंड के भीतर 0 से 100 किलोमीटर घंटे की स्पीड गेन कर सकती है। तो काफ़ी शानदार पावर के साथ में गाड़ी लॉन्च होने वाली। तो फ्रेंड्स ये है all to all detail next कुछ डे में लॉन्च होने वाली उन शानदार गाड़ियों की, जिनमें आपके लिए एमपीवी सेगमेंट, इलेक्ट्रिक सेगमेंट और इसके अलावा एंट्री लेवल हैचबैक की गाड़ियां भी शामिल की गई हैं। तो आप इनमें से कौन सी गाड़ी परचेज करना चाहते हैं कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। और अगर आप देखना चाहते हैं अपनी मनपसंद गाड़ियों के रिव्यू तो हमारे इंस्टाग्राम पर जाकर आप मैसेज भी कर सकते हैं या फिर आप यूट्यूब के कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। तो मिलते रहते हैं हम डेली इसी तरह की ऑटोमोबाइल्स न्यूज़ इन्फॉर्मेशन अपडेट के साथ। तो अगर आप भी रहना चाहते हैं न्यू ऑटोमोबाइल्स टेक्नोलॉजी से अपडेट तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, प्रेस करें बेल का आइकॉन, ऑल नोटिफिकेशन सेट करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि जो लोग भी न्यू गाड़ी परचेज करने जा रहे हैं अपने लिए बेस्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर पाएँ। नमस्कार दोस्तों।